हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। अभी आप जो स्क्रीन पर प्लांट देख रहे हैं, इस प्लांट का नाम है स्नेक प्लांट है। इसे mother in law's tongue और Sansevieria के नाम से भी जानते हैं। ये एक हार्डी प्लांट है, low maintenance plant है। इसके अलावा ये एयर प्यूरीफायर भी है, इसलिए लोग इसे घर में रखना पसंद करने लगे हैं। इस प्लांट के लीफ के ब्राइट कलर और इसके पैटर्न इसे और ब्यूटीफुल बनाता है। देखने में ये आर्टिफिशियल लगता है। इसकी पत्तियाँ काफ़ी हार्ड होती हैं। एयर प्यूरीफायर होने के कारण इसे लोग होम डेकोर के तौर पे भी घर में रखने लगे हैं। कुछ प्लांट आपको वाइट और ग्रीन मिल जाएंगे तो कुछ प्लांट येलो और ग्रीन। ड्वार्फ वेराइटीज़ के पत्तियों का अरेंजमेंट कुछ इस तरह से होता है जैसे कोई फ्लावर। नर्सरी में इसकी बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी, कुछ टॉल, कुछ ड्वार्फ, कुछ नैरो लीफ वाले तो कुछ वाइड लीफ वाले। इस प्लांट को हम क्ले पॉट के अलावा सिरेमिक और प्लास्टिक पॉट में भी लगा सकते हैं, लेकिन हमें ध्यान रखना होता है कि पॉट की गहराई ज़्यादा नहीं हो, नहीं तो वाटर रुकने की समस्या आ जाएगी और प्लांट ख़राब होने लगेगा, क्योंकि इस प्लांट को सॉगी सॉइल बिल्कुल पसंद नहीं है। तो चलिए देखते हैं इस प्लांट को ग्रो करने के लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होती है और किन-किन बातों का ध्यान रखना होता है। तो सबसे पहले हम एक पॉट लेंगे जिसमें एक होल बना हो। सॉइल हम सैंडी लेंगे। अगर आपके पास सैंडी सॉइल नहीं है तो उसमें ब्रिक के छोटे-छोटे पीस मिला दीजिए ताकि पोरस बन जाए। और आखिर में हम प्लांट ग्रो करने के लिए एक बेबी स्नेक प्लांट लेंगे या फिर एक लीफ। लीफ से प्लांट ग्रो करने में काफ़ी समय लगता है, इसलिए अच्छा होगा कि हम प्लांट ही लें। पॉट के होल पर ब्रिक के छोटे-छोटे पीसेस डाल देंगे। सॉइल डालेंगे और प्लांट को फिक्स कर देंगे। साथ में लिप्स को भी फिक्स कर देते हैं। अब वाटरिंग करते हैं। फर्स्ट टाइम वाटरिंग इतना करते हैं कि होल से पानी बाहर आ जाए, लेकिन बाद में सॉइल को सिर्फ मॉइस्ट रखना है, सॉगी नहीं। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट्स बॉक्स में जाके लिखिएगा। Thank you.